हेलो लर्नर्स, आज की इस video में हम डिस्कस करेंगे english के कुछ simple short sentences जो कि आपको english का कोई भी पैराग्राफ समझने में हेल्प करेंगे, sentences बनाने में हेल्प करेंगे, english बोलने में भी आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। चलिए बिना किसी देरी के video शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं पहला sentence। सबसे पहला sentence है ग्लैड टू हियर दैट, यानी कि सुनकर अच्छा लगा। हियर का मतलब होता है सुनना और ग्लैड का मतलब होता है अच्छा लगना। तो इसका क्या मीनिंग बन गया? ग्लैड टू हियर दैट, सुनकर अच्छा लगा। दूसरा sentence है आर यू श्योर, क्या तुम्हें यकीन है? श्योर का मतलब होता है यकीन होना, इसलिए क्या तुम्हें यकीन है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछने की साउंड आ रही है, इसलिए हम इस तरीके से पूछेंगे क्या तुम्हें यकीन है। नेक्स्ट sentence है आई केयर अबाउट यू, मुझे तुम्हारी फिक्र है। केयर का मतलब होता है फिक्र, तो sentence क्या बन गया? मुझे तुम्हारी फिक्र है। नेक्स्ट sentence है डोंट स्पीक टू मच, ज़्यादा मत बोलो। टू मच का मतलब होता है ज़्यादा, बोलने का मतलब होता है स्पीक, तो डोंट स्पीक टू मच, ज़्यादा मत बोलो। इस तरीके से आप sentence को अलग-अलग पार्ट में करके sentence बनाना सीख सकते हैं। जैसे कि इट्स माय डिसीजन, यह मेरा फैसला है। डिसीजन यानी कि फैसला, माय यानी कि मेरा, इट्स यानी कि यह, तो यह मेरा फैसला है, it's my decision. Next sentence है मैं तो कल्पना भी नहीं कर सकती, आई कांट इवन इमेजिन। इमेजिन का मतलब होता है कल्पना करना, मैं तो कल्पना भी नहीं कर सकती, I can't even imagine. Don't pull her down, उसका मनोबल मत गिराओ। पुल हर डाउन का मतलब होता है मनोबल गिराना, तो डोंट पुल हर डाउन। तो sentence क्या बनेगा? उसका मनोबल मत गिराओ। नेक्स्ट वर्ड है आई डोंट एग्री, मैं सहमत नहीं हूँ। एग्री का मतलब होता है सहमत होना, डोंट का मतलब होता है नहीं, मैं सहमत नहीं हूँ। I am on the way, मैं रास्ते में हूँ। आई का मतलब होता है मैं, ऑन द वे का मतलब होता है रास्ते में होना, तो ये बन गया I am on the way, मैं रास्ते में हूँ। कट डाउन ऑन टी, चाय पीना कम कर दो। टी का मतलब है चाय, कट डाउन का मतलब है कम करना। कट डाउन ऑन टी, चाय पीना कम कर दो। टेक अ नैप यानी कि झपकी ले लो। टेक का मतलब होता है लेना, नैप का मतलब होता है झपकी। टेक अ नैप, झपकी ले लो। स्टॉप स्नोरिंग, खर्राटे लेना बंद करो। स्नोरिंग का मतलब होता है खर्राटे लेना, स्टॉप का मतलब होता है बंद करना। स्टॉप स्नोरिंग, खर्राटे लेना बंद करो। नेक्स्ट sentence है इट्स योर टर्न नाउ, अब तुम्हारी बारी है। टर्न का मतलब होता है बारी, तो ये बन जाएगा इट्स योर टर्न नाउ, अब तुम्हारी बारी है। शो योर टैलेंट, अपना हुनर दिखाओ। टैलेंट का मतलब होता है हुनर, शो का मतलब होता है दिखाना। शो योर टैलेंट, अपना हुनर दिखाओ। व्हाट्सअप, क्या हो रहा है। क्या हो रहा है को हम बहुत इजी से बोल सकते हैं व्हाट्सअप, और इसके आंसर में क्या कह सकते हैं? सेम एज ऑलवेज, वही जो हमेशा होता है, same as always. I am sorry to interrupt you, आपको टोकने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। I am sorry to interrupt you. I don't think so, मुझे ऐसा नहीं लगता। I don't think so का मतलब होता है मुझे ऐसा नहीं लगता। Don't come in front of me, मेरे सामने मत आओ। इन फ्रंट ऑफ मी का मतलब सामने आना। Don't come in front of me, मेरे सामने मत आओ। Thanks for coming, आने के लिए धन्यवाद। Thanks का मतलब होता है धन्यवाद, कमिंग का मतलब आना। Thanks for coming, आने के लिए धन्यवाद। ये हमने काफ़ी सारे sentences डिस्कस किए। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए स्टे कनेक्टेड। मिलते हैं नेक्स्ट video में।